हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पुरानी साड़ी और पुराने दुपट्टे को रीयूज में लेकर बहुत ही अच्छा सा paydan बनाएंगे, जिसे बनाना बिल्कुल ही आसान है। तो सबसे पहले हम इस तरीके से साड़ी को सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद में हमें इसकी पट्टियाँ बनानी है। तो पट्टियाँ हमें कैसे तैयार करनी है, देखो इस तरीके से हम लगभग चार इंच चौड़ी ऐसे करेंगे, फिर इसको पलटेंगे, फिर ये आठ इंच हो जाए। तो यहाँ पे हमें लगभग आठ इंच चौड़ी के अंदर कतरन बनानी है। यहाँ से हम इसको कट करके अलग करेंगे। ऐसे ही हमें पूरी साड़ी की लंबी लंबी कतरन तैयार करनी है। तो फ्रेंड्स, मैंने लंबी लंबी डोरी ये बना ली है। अब हम इसको सिलाएंगे, ऐसे फोल्ड करेंगे। देखो फोल्ड करके यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे इसके। जितनी भी मैंने ये लंबी लंबी पट्टियाँ कट की है उन सबको ऐसे हमें फोल्ड कर कर सिलाई करना है। तो दोस्तों आपका फिर से स्वागत है आपके अपने Home Art चैनल पे। अगर फ्रेंड्स आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करें ताकि हर रोज़ नए वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो इस तरीके से मैंने इसको सील लिया है पट्टी को, देखो अब हम इसको सीधा करेंगे। ये उल्टी है, अब हमें सीधी करनी है इसको। ऐसे हम सिलाई लेंगे, इसको एक साइड से डाल के कतरन को फोल्ड करते हुए जैसे हम पाइपिंग बनाते हैं उस तरीके से हम इसको सीधा कर लेंगे। तो दोस्तों देखो ये हमारी जो सिलाई हमने एक साइड डाली थी फोल्ड कतरन करके, ये सिलाई दूसरी साइड ऐसे निकल जाएगी। ये निकल गई है। अब हम इस कतरन को सीधा कर लेंगे। ये देखो सिलाई हमारी अंदर चली गई है और ये सीधी हो गई है। अब हम इसकी पट्टी बनाएंगे। कैसे हमें इसकी और भी डिजाइन के अंदर पट्टी तैयार करनी है। तो ऐसे हम कतरन को ऐसे रखेंगे। अब हम इसके अंदर छोटी-छोटी प्लेटें सी डालेंगे। थोड़ा सा कपड़ा उठाएंगे, इसके अंदर ये सले डालेंगे। थोड़ा सा कपड़ा उठाना है हमें, ज़्यादा कपड़ा नहीं उठाना है। जितना बारीक बारीक कपड़ा लेंगे हम उतनी ही अच्छी ये इसकी पट्टियों की फिनिशिंग आएगी। तो ऐसे हम सबसे पहले हम साड़ी या दुपट्टे को ऐसे कतरन करेंगे। कतरन करने के बाद में हम इनको फोल्ड करके सिलाई करेंगे। सिलाई करने के बाद में हम इसको सीधा करेंगे। जो हमारी सिलाई है वो अंदर की ओर हो जाएगी। सीधा करने के बाद में हम ऐसे ही पट्टियों के अंदर छोटी-छोटी ये प्लेटें डाल के सबको तैयार करेंगे। तो ये देखो इस तरीके से इसके अंदर ये प्लेटें डलेगी, कितनी सुंदर लग रही है।
तो दोस्तों अब हमें एक बेडशीट हो या कोई आपके पास में प्लास्टिक का थैला है या पुरानी पैंट है तो उसका हमें एक पीस लेना है। जितना बड़ा आपको doormat बनाना है उसके हिसाब से आप इसको कट कीजिए। उसके अंदर आप ये छोटे-छोटे डब्बे बनाने हैं, जितने बड़े आपको बनाने हैं, उसके हिसाब से आप बनाएंगे। फिर हमने जो पट्टियाँ ली है तैयार की है उसको हम इस तरीके से हर एक डब्बे के अंदर जितना कवर कर रहे हैं, देखो यहाँ से हम इसको रखेंगे, बीच के अंदर सिलाई लगाएंगे। देखो यहीं तक लगानी है। अब हम इधर मोड़ेंगे, अब यहाँ से इसको इधर लगाएंगे। जितना हमने डब्बे के अंदर निशान लगाए उनको हमें कवर करना है अलग-अलग तरीके से। ये देखो इस तरीके से हम यहाँ तक एक डब्बा कंप्लीट कर दिया। अब हमें सेकंड राउंड कैसे लेना है, पट्टी को फोल्ड करते हुए बिल्कुल पास में रखते हुए हमें इस तरीके से सिलाई करनी है। देखो जो हमने फर्स्ट राउंड लिया था उसको हम इस तरीके से फोल्ड करते रहेंगे और उसके पास में हम रखते हुए सिलाई करते रहेंगे। तो दोस्तों इसी तरीके से हमें सिलाई करते हुए एक डब्बे को कवर करना है। ऐसे हम फोल्ड करते जाएंगे और सिलाई लगाते जाएंगे इस तरीके से। देखो इसके पास में बिल्कुल पास में हमें सिलाई लगानी है। तो ये देखो इसके साथ ही हमारा एक डब्बा है वो बनकर तैयार हो गया है, सिलाई से कवर हो गया है, कितना सुंदर लग रहा है देखो। इसी तरीके से हम बाकी डब्बों को कवर करेंगे, सिलाई से कवर करते हुए ऐसे पट्टी लगाते जाएंगे। देखो इसमें थोड़ी-थोड़ी बची हुई कतरन सब काम में आ जाती है, अलग-अलग कलर का हमारा doormat बन जाता है। तो ये देखो इस तरीके से हम बाकी को सी लेंगे। अगर फ्रेंड्स आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर रोज़ नए वीडियो का अपडेट सबसे पहले आपको मिलता रहे। तो दोस्तों आपके पास में भी ऐसी कोई पुरानी साड़ी और पुराना दुपट्टा पड़ा है तो उसको आप ऐसे रीयूज में लेके सुंदर सा doormat बना सकते हो। ये देखो मैंने इसके चार डब्बे कंप्लीट कर दिए हैं सिलाई से कवर करके। इसी तरीके से हमें बाकी को कंप्लीट करना है। तो ये देखो दोस्तों मैंने पूरे paydan को बना लिया है। बनाने के बाद में देखो कितना ही खूबसूरत लग रहा है। Bye friends, thank you for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।